डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको करवाऊंगा exercise 14.1 chapter 14 class 8 NCERT maths में से। इसमें बच्चों हमें Factorisation, ठीक है, जो हमारे इस तरह से इक्वेशंस होती हैं, पॉलिनोमियल्स होते हैं, उनको कैसे हम फैक्टराइज कर सकते हैं, उनके कॉमन फैक्टर कैसे निकालते हैं, वो सारी चीज़ें हमें सीखनी है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, find the common factor of given terms. जो हमारी टर्म्स गिवन है हमें ये इस तरह से इनके हमें कॉमन फैक्टर्स निकालने हैं। अब कॉमन फैक्टर नाम से बच रहे फैक्टर्स जो कॉमन हो, तो पहले तो हमें फैक्टर्स पता होने चाहिए, तभी हम बताएंगे कौन से कॉमन है। तो पहले हम दोनों स्टेटमेंट को अलग अलग से लिखेंगे, फैक्टराइज करेंगे। 12x को हम लिख सकते हैं, इक्वल लगाना है बच्चों यहाँ पे, ये नहीं लगाना, इक्वल लगाना है यहाँ पे, is equal to. अब इसको पहले तो फैक्टराइज करना है आपने 12 को, जो हमारा नंबर है, तो 12 को हम क्या लिख सकते हैं, टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व लिख सकते हैं ना, टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई थ्री। अगर ऐसे फैक्टराइज ना करना है तो इस तरह से आपने फैक्टराइज कर लेना है इसको, ठीक है। यहाँ पे ट्वेल्व लिख के टू पे जाएगा, टू फोर जा, सॉरी टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू थ्री जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री। बात समझ आ रही है? तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं ये। अब x है सिंगल तो इसको एज it is x लिख देंगे। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स को ब्रेक करेंगे, इसी तरह से ब्रेक करके देखना है आपने थर्टी सिक्स, तो इसको टू पे प्राइम Factorisation करनी है, टू एटीन, फिर से टू पे करेंगे नाइन, थ्री पे थ्री, थ्री पे वन, तो क्या आ गया two multiply two multiply three multiply three. अब यहाँ पे लिखेंगे C F, common factor. Common factor कौन कौन से हैं, जो कॉमन है वो सर्कल कर दो, टू और टू, तो यहाँ से टू आ गया। फिर एक और टू जो है वो कॉमन है तो यहाँ से भी टू आ गया। फिर यहाँ से एक थ्री कॉमन है तो यहाँ से थ्री लिखेंगे, और कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है। तो ये टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, तो कॉमन फैक्टर क्या है इसका ट्वेल्व। नेक्स्ट वाली स्टेटमेंट हम देखते हैं, सेम इसी तरीके से करेंगे हम, two y is equal to, तो इसको हम लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई वाई, और कोई इसका फैक्टर नहीं बनेगा। और ट्वेंटी टू को क्या लिख सकते हो बच्चों, टू मल्टीप्लाई इलेवन लिख सकते हैं ना, तो हम ट्वेंटी टू को लिखेंगे टू मल्टीप्लाई इलेवन और साथ में एक्स है और साथ में वाई है, तो कॉमन फैक्टर सी एफ कितना आ जाएगा इसका कॉमन फैक्टर, एक तो टू कॉमन है, ठीक है, तो टू आ जाएगा, और मल्टीप्लाई में एक वाई कॉमन है दोनों में, तो वाई आ जाएगा, तो आंसर आ गया टू वाई, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड पार्ट करते हैं इसी तरह से हम लोग, फोर्टीन पी क्यू, तो फोर्टीन पी क्यू को क्या लिख सकते हैं, two multiply seven multiply P multiply Q, सही लिखा है ना मैंने बच्चों। तो नेक्स्ट है twenty eight P square Q square, तो इसको हम लिख सकते हैं ट्वेंटी एट को फोर सेवन जा ट्वेंटी एट होता है, और फोर को लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई टू, तो ये बन जाएगा two multiply two multiply seven, two two जा फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, मल्टीप्लाई पी स्क्वायर है, इसका मतलब पी दो बार है मल्टीप्लाई में, P multiply P, Q square है, इसका मतलब क्यू भी जो है दो बार है, ठीक है। तो कॉमन फैक्टर क्या आएगा इसका, सी एफ कॉमन फैक्टर क्या आएगा, एक तो टू कॉमन है, है ना, ये टू कॉमन है तो टू लिख दिया हमने, फिर सेवन कॉमन है तो सेवन आ जाएगा, फिर एक पी कॉमन है और एक क्यू कॉमन है, तो सेवन टू जा फोर्टीन पी क्यू, तो कॉमन फैक्टर आ जाएगा फोर्टीन पी क्यू, ठीक है, ये इसका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, टू एक्स, तो टू एक्स के फैक्टर बनेंगे two multiply x, three x के क्या बनेंगे, थ्री एक्स स्क्वायर है तो three multiply x multiply x. फिर यहाँ पे फोर के लिए क्या बनेगा, फोर, ठीक है, सिंपल फोर, सॉरी फोर को हम लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई टू, ठीक है। तो कॉमन क्या है, जो तीनों में कॉमन होगा वो हमें लेना है, ये बात आपने ध्यान रखनी है। ये नहीं है कि कोई दो में कॉमन आ गया तो उसको लिख दिया आंसर में, ना, जो तीनों में कॉमन आएगा, जितनी स्टेटमेंट हो सब में कॉमन होना चाहिए। तो ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं है जो तीनों में आ रही हो, तो जहाँ common factor कुछ भी नहीं होता वहाँ वन होता है, जीरो नहीं होता है, ये बात ध्यान रखनी है। तो नेक्स्ट है बच्चों सिक्स ए बी सी, तो इसको हम लिख सकते हैं six multiply A multiply B multiply C. फिर है ट्वेंटी फोर, यहाँ लाइन लगा देते हैं, twenty four A B square, तो इसको हम ट्वेंटी फोर को क्या लिख सकते हैं, टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये हो गया two multiply two multiply two multiply three. Multiply में ए है और बी का स्क्वायर है तो बी मल्टीप्लाई बी हो जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट वाली है स्टेटमेंट ट्वेल्व ए स्क्वायर बी, तो ट्वेल्व को हम लिख सकते हैं two multiply two multiply three, A square है तो ए दो बार आ जाएगा, ए मल्टीप्लाई ए और बी है साथ में एज it is. तो common factor क्या बनेगा इसका, common factor में देखो, सॉरी इसको हमने फैक्टराइज नहीं किया, ध्यान देना सभी ने, तो मिस्टेक को साथ के साथ कवर करते जाना है। टू इसको लिखते हैं two multiply three multiply A multiply B multiply C, तो टू कॉमन है, यहाँ पे भी टू है, यहाँ पे भी टू है, एक तो टू आ गया कॉमन, और थ्री इसमें है, इसमें भी है, इसमें भी है, थ्री आ गया, और तीनों में कॉमन लेना है हमें ए, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी और यहाँ पे भी ए, और बच्चों देखो बी भी कॉमन है, एक बी कॉमन है, और कुछ भी कॉमन नहीं है, तो टू थ्री जा सिक्स ए बी, तो एलसीएम आ जाएगा, ओ सॉरी common factor आ जाएगा सिक्स ए बी। नेक्स्ट करते हैं बच्चों, नेक्स्ट वाले में है सिक्सटीन एक्स क्यूब, तो सिक्सटीन एक्स क्यूब है तो इसको हम लिख सकते हैं सिक्सटीन को टू मल्टीप्लाई टू टू ज़ा फोर, टू ज़ा एट, टू ज़ा सिक्सटीन, एक्स क्यूब है तो एक्स थ्री टाइम्स आ जाएगा, x multiply x multiply x, ठीक है। यहाँ स्पेस कम है, इसको एक बार रब कर देते हैं क्योंकि अब इसकी जरूरत नहीं है, हमने इसको कंप्लीट कर लिया है। उसके बाद माइनस फोर एक्स स्क्वायर है, अब माइनस है तो माइनस को साथ में रखो, माइनस टू मल्टीप्लाई टू, ठीक है, फोर हो गया, एक्स का स्क्वायर है तो एक्स मल्टीप्लाई एक्स, ठीक है। नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं थर्टी टू एक्स, तो इसको हम लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई टू टू जा फोर, टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, नहीं ऐसे नहीं बनेगा, टू टू जा फोर, टू जा एट, टू जा सिक्सटीन, हाँ ठीक है बन जाएगा, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, और साथ में एक्स है तो एक्स को लिखेंगे। अब देखो टू कितने कॉमन है, वन वन वन, तो एक तो आ जाएगा common factor में इसका क्या आ जाएगा टू मल्टीप्लाई, फिर सेकंड टू इसमें है, इसमें भी दो टू है, इसमें भी है सेकंड टू, तो टू, और थर्ड टू इसमें है लेकिन इसमें नहीं है बीच वाले में, तो आगे टू नहीं ले सकते हम। फिर एक एक्स यहाँ पे है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, और साथ में एक्स आ गया। दूसरा एक्स यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे दूसरा एक्स नहीं है, तो सिर्फ इतना ही आएगा टू टू ज़ा फोर एक्स, ठीक है। तो इसका common factor आ जाएगा फोर एक्स। नेक्स्ट करते हैं पार्ट, सेवेंथ पार्ट देखते हैं बच्चों इसका, ten P Q, ten P Q, तो इसके फैक्टर कैसे बनेंगे, टू मल्टीप्लाई फाइव, है ना, और साथ में पी और क्यू। फिर नेक्स्ट है ट्वेंटी क्यू आर, तो इसके फैक्टर टू टू ज़ा फोर, फाइव ज़ा ट्वेंटी, टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई फाइव, टू टू ज़ा फोर, फाइव ज़ा ट्वेंटी, और क्यू आर है साथ में तो क्यू आर। फिर नेक्स्ट है थ्री आर पी, तो अब three multiply R multiply P, तो ऐसा नंबर ढूंढना है जो तीनों में आता हो, ठीक है। अब यहाँ पे टू है, यहाँ पे भी है, लेकिन इसमें तो है नहीं, फाइव है, फाइव है, इसमें तो है नहीं, पी है इसमें भी है लेकिन इसमें नहीं है, क्यू इसमें और इसमें है, इसमें नहीं है, तो इनका common factor जो है वो कितना हो जाएगा, कुछ भी common factor ना हो तो वन होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो three x square y cube, तो यहाँ पे थ्री का तो थ्री रहेगा मल्टीप्लाई में, एक्स स्क्वायर है तो एक्स दो बार, one two, y three times, one two three. फिर नेक्स्ट है बच्चों ten x cube y square, तो ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, तो या फिर टू फाइव ज़ा टेन। एक्स क्यूब है three times, x multiply x multiply x multiply y multiply y, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप देख सकते हैं six x square y square z, तो ये हो जाएगा सिक्स को लिख सकते हैं टू मल्टीप्लाई थ्री, फिर एक्स स्क्वायर है तो एक्स मल्टीप्लाई एक्स, फिर y square y multiply y और फिर जेड। अब जो कॉमन है वो देखते हैं, नंबर तो कोई भी कॉमन नहीं है, है ना, इसमें इन दोनों में टू है लेकिन इसमें नहीं है, इन दोनों में थ्री है लेकिन बीच वाले में नहीं है। इसी तरह से एक्स जो है वो तीनों में है, वन वन वन, तो एक common factor में एक तो आ जाएगा एक्स, और क्या आ सकता है बच्चों, सेकंड एक्स इसमें है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो एक्स आ जाएगा। थर्ड एक्स इसमें है ही नहीं। फिर वाई आता है, वाई एक इसमें है, इसमें है, इसमें भी है, और एक और वाई है तीनों में, बिल्कुल ठीक है, और कुछ कॉमन नहीं है, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर ये इसका common factor हो जाएगा। नेक्स्ट करते हैं सेकंड, देखो बच्चों फैक्टराइज, हमें फैक्टराइज करना है इनको, the following expressions, in expressions को फैक्टराइज करना है, और भी पार्ट्स हैं वो भी हम करेंगे साथ के साथ। अब देखो फैक्टराइज करने का वैसे डायरेक्ट होता है कि सीधा कॉमन निकालो दो स्टेटमेंट में से। अब टर्म कहाँ अलग होती है, देखो इसमें सेवन एक्स है, दूसरी टर्म है माइनस फोर्टी टू, ये आपने ध्यान रखना है, जहां प्लस या माइनस आ जाता है ना तो वहीं से टर्म अलग हो जाती है। जैसे यहाँ पे सिक्स पी है, सिक्स और पी एक साथ है, मल्टीप्लाई में है, इनके बीच में कुछ नहीं है तो मल्टीप्लाई, ये एक टर्म मानी जाएगी। फिर नेक्स्ट माइनस आते ही ये टर्म अलग हो जाएगी, ठीक है। ऐसे यहाँ पे ट्वेंटी एल स्क्वायर एम, ये सारी एक सिंगल स्टेटमेंट मानी जाएगी, लेकिन यहाँ प्लस आ गया तो यहाँ के आगे जो है वो अलग स्टेटमेंट मानी जाएगी, सेकंड स्टेटमेंट, ठीक है। तो इनमें जो है common factor कैसे निकाला जाता है या फिर फैक्टराइज कैसे किया जाता है, कॉमन लेके, ठीक है, दोनों में से कॉमन लेके। अब इसको तो मैं बिल्कुल बेसिक तरीके से करवाता हूं, आगे हम डायरेक्ट कॉमन लेंगे। जैसे बेसिक मेथड क्या होगा, इसके फैक्टर बना दो, क्या बनेंगे, सेवन मल्टीप्लाई एक्स माइनस इसके बना दो, इसको हम लिख सकते हैं टू थ्री जा सिक्स, सेवन जा forty two, two multiply three multiply seven, ठीक है। ऐसे नहीं आता तो इस तरह से फैक्टराइज करके देख लेना है आपने। अब इन दोनों में देखना है कि क्या एक जैसा आ रहा है, क्या आ रहा है एक जैसा, सेवन दिख रहा है मुझे तो सिर्फ ओनली सेवन, तो सेवन को आपने इस तरह से लिखना है। फिर यहां लगा देनी है ब्रैकेट, ठीक है। ब्रैकेट के अंदर क्या लिखना है, सेवन जो कॉमन लिया है उसको छोड़ के बाकी सारा अंदर आएगा। यहां से सेवन चला गया तो क्या बचा, इस फर्स्ट टर्म में से क्या बचा, सिर्फ एक्स, तो एक्स आ गया, माइनस बचा, यहाँ पे माइनस आ गया। अगर माइनस बाहर कॉमन लेते तो यहाँ माइनस जाने की वजह से प्लस आ जाता, लेकिन माइनस कॉमन नहीं है तो इसलिए minus as it is. Seven यहां से चला गया तो क्या बचा, two multiply three, two three जा कितना होता है सिक्स, तो ये इसके फैक्टर्स हैं। बात समझ आ रही है। इनके बीच में मल्टीप्लाई लगाओगे तब भी ठीक है, नहीं लगाओगे तब भी मल्टीप्लाई ही है यहाँ पर। इसको भी एक बार बेसिक मेथड से करते हैं। इसको हम लिख सकते हैं two multiply three multiply P minus, इसको लिख सकते हैं two multiply two multiply three multiply Q, two two जा फोर थ्री जा ट्वेल्व, है ना। अब कॉमन देखो क्या क्या है, टू भी कॉमन है, और कुछ कॉमन है, थ्री भी कॉमन है, और कुछ कॉमन है पी और क्यू में से नहीं है ना, तो टू थ्री जा सिक्स, या फिर ऐसे लिख लो टू मल्टीप्लाई थ्री, ये हमने कॉमन ले लिया तो कॉमन लेके क्या लगा देते हैं ब्रैकेट। अब ब्रैकेट के बाहर जो कॉमन लिया है उसको छोड़ के बाकी सारा अंदर लिखना है, तो यहाँ से टू और थ्री जा चुका, क्या बचा सिर्फ पी माइनस, यहाँ से टू और थ्री जा चुका तो क्या बचा टू क्यू, ठीक है। अब इसको समराइज कर दो, टू थ्री जा six, P in minus two Q, ये इसका आंसर है, ठीक है। अब वहां मैं डायरेक्ट कॉमन लेके करवाता हूं आपको, जैसे यहां सेवन है यहां फोर्टीन है, सेवन की टेबल में फोर्टीन आता है, टू पे आता है ना, कितने पे आता है टू पे, तो सेवन कॉमन आ जाएगा, जो छोटा था वो कॉमन आ जाता है, एक तो सेवन कॉमन आ जाएगा। यहाँ पे ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर का मतलब ए दो बार है, यहाँ पे सिंगल ए है तो एक ए कॉमन निकालेंगे हम, सिंगल ए, ठीक है। तो यहां से क्या बचेगा, सेवन चला गया, दो, दो ए थे मल्टीप्लाई में, एक बाहर चला गया तो एक ए बच जाएगा, प्लस सेवन टू जा फोर्टीन, ए बाहर चला गया, ठीक है। ऐसे भी आप कर सकते हो, ठीक है। दोनों में से जो मेथड अच्छा लगे वो करना है। अब इसको हम ओरिजिनल मेथड से ही करते हैं। इसको हम लिख सकते हैं माइनस टू टू जा फोर टू जा एट टू जा सिक्सटीन और मल्टीप्लाई में जेड, ठीक है, और प्लस इसको हम लिख सकते हैं क्या, यहां स्पेस नहीं था इसलिए यहां पे लिख रहा हूं, आपने यहीं पे लिखना है, टू टू जा फोर फाइव जा ट्वेंटी, जेड क्यूब है तो जेड तीन बार आ जाएगा, ठीक है, जेड तीन बार आ जाएगा। एसी ऑन कर लेते हैं, गर्मी बहुत ज्यादा है, लाइट चली गई थी। तो यहां पर देखो क्या है, टू कॉमन क्या है, कॉमन हम यहां पे लिखेंगे टू कॉमन है दोनों में, टू आ जाएगा, मल्टीप्लाई एक टू और कॉमन है तो ये भी आ जाएगा, फिर आगे यहाँ फाइव आ गया, इसमें टू है तो और ये तो कॉमन नहीं आएंगे, एक जेड कॉमन आ जाएगा, नहीं यहाँ पे हाँ ये टू है ये जेड है सिर्फ, तो एक जेड कॉमन आ जाएगा। अब जो कॉमन लिया है उसको छोड़ के बाकी सारा अंदर लिखते हैं, two two Z, two two Z, तो क्या बच गया टू जेड अंदर बच जाएगा फर्स्ट में से, और माइनस भी बाहर हमने कॉमन नहीं लिया है तो माइनस को अंदर लिखेंगे, ये टू थोड़ा सा अलग डालते हैं, जेड जैसा ही बन गया, यहां लिखेंगे माइनस टू जेड, यहाँ पे प्लस है तो प्लस लिखेंगे, अगर माइनस बाहर कॉमन लेते ना तो यहाँ पे साइन चेंज हो जाना था, यहाँ माइनस आ जाना था। अब टू और टू और जेड ये चला गया तो क्या बचा five Z Z, five Z Z. अब इसको सॉल्व करके लिख देते हैं, टू टू जा फोर जेड, फोर जेड और ब्रैकेट में minus two Z plus five Z square. अब ये आंसर जो है बहुत से मैथ्स में पीछे माइनस को कॉमन लेके लिख देते हैं, तो अगर माइनस कॉमन आ जाएगा ना बच्चों तो यहाँ पे साइन चेंज हो जाते हैं, two Z minus five Z square. तो दोनों में से कोई भी आंसर लिखो दोनों सही माने जाएंगे। अब इसको मैं रब कर देता हूं क्योंकि ये इसके स्पेस में आ रहा है, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन में देखो ट्वेंटी, ट्वेंटी को हम लिख सकते हैं, अच्छा इसमें डायरेक्ट कॉमन लेते हैं हम, ट्वेंटी है यहाँ थर्टी है, दोनों के दोनों किस टेबल में आते हैं, टेन की टेबल में आते हैं ना दोनों, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री जा थर्टी, और तो कुछ नहीं कॉमन आ सकता इसमें ज्यादा से ज्यादा, तो एक तो टेन कॉमन ले लेना है आपने। एल स्क्वायर, एल स्क्वायर का मतलब एल दो है यहाँ पे, इसमें एल कितने हैं, सिर्फ एक है, तो जो कम होता है वो कॉमन आता है एल। यहाँ एम है एक, यहाँ पे भी एक है, तो एम कॉमन आ गया। अब जो कॉमन लिया उसको इसमें से छोड़ना है, टेन कॉमन लिया तो टेन की टेबल में कितने पे आता है, टू पे, तो टू आ जाएगा, टेन टू जा ट्वेंटी। एल एक बाहर गया है, एक यहीं दो, दो है ना यहाँ पे, तो एक बच जाएगा, तो एल, एम बाहर चला गया तो ये नहीं बचेगा, प्लस टेन की टेबल में थर्टी कितने पे आता है, थ्री पे, ठीक है, और एल यहाँ से गया है और एम गया है तो ए बच जाएगा, तो ये इसका आंसर, ठीक है। इस मेथड से भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे ओरिजिनल मेथड करते हैं, तो दोनों में से बच्चों जो मेथड आपको क्लियर हो रहा हो वो आपने यूज कर लेना है। तो यहाँ पे इसको फाइव एक्स स्क्वायर है तो एक्स मल्टीप्लाई एक्स और वाई को वाई लिख देंगे, माइनस फिफ्टीन को लिख देंगे थ्री मल्टीप्लाई फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन होता है, multiply x multiply y multiply y. अब जो कॉमन है देखो क्या है, फाइव कॉमन है और कुछ कॉमन है, एक्स कॉमन है और एक वाई कॉमन है, तो यहां लिखेंगे फाइव एक्स वाई। अब कॉमन जो निकल गया, फाइव भी निकल गया, एक्स भी और वाई भी, तो एक्स बच जाएगा यहां से माइनस, यहां से बचेगा थ्री वाई, थ्री वाई, तो ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट पार्ट करते हैं कि देखो statement ten A square minus fifteen B square plus twenty C square. तो अब इसमें हम क्या करेंगे, या तो इसको फैक्टराइज कर लो, मैं यहाँ पे सीधा करूंगा इसको। देखो ऐसी टेबल ढूंढनी है जिसमें तीनों आते हैं, ठीक है, बड़ी से बड़ी टेबल जिसमें तीनों आते हो। तो मुझे यहाँ पे ऐसी टेबल लग रही है फाइव, फाइव की टेबल में तीनों आते हैं, तो फाइव को कॉमन निकालेंगे हम, और वेरिएबल में देखो ए है, यहाँ बी है, यहाँ सी है, तो इनमें से तो कुछ भी कॉमन नहीं है, तो फाइव कॉमन आ गया। तो यहाँ से हमें देखना है ये कितने पे आता है, फाइव की टेबल में टेन कितने पे आता है, टू पे, तो टू आ गया, फाइव टू जा टेन, और बाहर ए तो कॉमन नहीं गया है, तो ये A square as it is minus five की टेबल में फिफ्टीन आता है थ्री पे, तो यहाँ बी स्क्वायर क्योंकि कॉमन नहीं गया है, प्लस फाइव फोर जा ट्वेंटी सी स्क्वायर, तो ये आपका आंसर आ गया, सिंपल। नेक्स्ट वाले में देखो, अगर आप माइनस को कॉमन लेते हो तो अंदर वाले साइन चेंज करने पड़ेंगे, अगर माइनस को कॉमन नहीं लेते हो तो चेंज करने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है। जैसे फर्स्ट में माइनस आ जाता है, कई बार मैथ्स में जो है पीछे आंसर देखने की आदत होती है कुछ बच्चों के, तो वो जो है माइनस कॉमन लेके अगर लिखेंगे तो आंसर वही आ जाएगा, तो इसमें कुछ दिक्कत नहीं होती है। अब देखो फोर तीनों में आ रहा है तो फोर कॉमन ले लेते हैं, चलो माइनस कॉमन लेके दिखाता हूँ मैं आपको। माइनस का फोर कॉमन लिया हमने, ए स्क्वायर मतलब यहाँ पे ए दो बार है, एक यहाँ पे है और एक ही यहाँ पे है, तो एक तो ए कॉमन आ जाएगा और कोई वेरिएबल कॉमन नहीं आएगा, तो माइनस फोर ए हमने कॉमन लिया।
यहाँ से माइनस चला गया, फोर भी चला गया, एक ए चला गया, तो क्या बचेगा फर्स्ट स्टेटमेंट में से, सिर्फ ए बचेगा। जब माइनस बाहर कॉमन जाता है तो अंदर वाला साइन चेंज होता है, ये प्लस का था ये माइनस का हो जाएगा, और फोर चला गया ए चला गया तो बी बचेगा। यहाँ से भी साइन चेंज प्लस, ठीक है। तो जब माइनस कॉमन लेते हैं तो ये ध्यान रखना है अपने, अंदर वाले सारे साइन चेंज होते हैं। तो फोर भी चला गया, ए भी, तो सी यहाँ से बच जाएगा, तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट स्टेटमेंट में देखते हैं बच्चों, फर्स्ट सेकंड और थर्ड तीन टर्म्स है इसमें। यहाँ एक्स का स्क्वायर है, ठीक है, यहाँ सिंगल एक्स है, यहाँ पे भी सिंगल एक्स है, तो एक एक्स कॉमन आएगा यहाँ से। फिर वाई देखो, यहाँ पे एक है, यहाँ वाई दो है, यहाँ एक है, जो कम हो वो कॉमन आता है, तो वाई कॉमन आ गया। जेड एक है, जेड एक है, जेड दो है, तो एक जेड कॉमन आ जाएगा, तो एक्स वाई जेड कॉमन आ गया। अब फर्स्ट में से एक एक्स चला गया तो एक एक्स बच जाएगा, वाई और जेड तो चले गए, तो सिंगल एक्स बचेगा फर्स्ट में से। सेकंड में से एक्स वाई जेड चला गया तो एक वाई बच जाएगा, प्लस यहाँ से जेड बच जाएगा, तो ये इसका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट वाले में ए देखो, यहाँ पे ए है, इसमें ए नहीं है, बी है, सी है, बिल्कुल अलग अलग है। यहाँ पे एक्स का स्क्वायर है, यहाँ सिंगल एक्स है, यहाँ पे भी सिंगल एक्स है, तो एक तो एक्स कॉमन आएगा, वाई सिंगल है, यहाँ पे भी सिंगल है, यहाँ नहीं, यहाँ पे स्क्वायर है लेकिन यहाँ पे भी सिंगल है, तो एक वाई कॉमन आ जाएगा, जेड अलग ही है तो जेड कॉमन नहीं आएगा, एक्स वाई हमने कॉमन लिया। अब यहाँ से सिर्फ एक्स और वाई कॉमन गया तो क्या बचेगा, ए एक्स का स्क्वायर है तो एक एक्स चला गया, एक बच जाएगा, प्लस यहाँ से बी एक्स बाहर जा चुका है तो वाई बच जाएगा, प्लस यहाँ से एक्स और वाई चले गए, सी जेड बच जाएगा। ये आपका आंसर है। नेक्स्ट करते हैं थर्ड की स्टेटमेंट देखते हैं बच्चों। थर्ड में देखो फैक्टराइज, हमें सिंपल बोला गया इसको फैक्टराइज करो, तो इसमें बच्चों क्या करना होता है, जब हमारे पास चार स्टेटमेंट हो तो दो दो का ग्रुप बना के हमने फैक्टराइज करना है। इसको कैसे, देखो फर्स्ट टू में देखो कुछ कॉमन है, बिल्कुल यहाँ एक्स का स्क्वायर है मींस एक्स मल्टीप्लाई एक्स, यहाँ पे एक एक्स है तो एक एक्स को कॉमन लेते हैं हम, तो यहाँ से इन दोनों में से क्या बचेगा, यहाँ दो एक्स थे, एक चला गया तो क्या बच गया, सिंगल एक्स यहाँ बच जाएगा, बीच में जो साइन है एज it is plus, यहाँ से एक्स जा चुका तो क्या बचेगा वाई, ठीक है। यहाँ से इन दोनों में से आप देखते हैं क्या कॉमन है, इन दोनों में से है एट कॉमन, एट दोनों में आ रहा है ना, जो दोनों में आए वो कॉमन है, यहाँ प्लस है तो प्लस एट, जब बाहर प्लस हो तो अंदर वाले साइन एज it is रहते हैं, कोई चेंज नहीं होता, अगर माइनस हो तो साइन को चेंज करना कंपलसरी होता है। यहाँ से एट बाहर गया तो क्या बचेगा, एक्स प्लस वाई। अब आप देखो दोनों ब्रैकेट सेम आ रही है, है ना, जब दोनों ब्रैकेट सेम हो तो ब्रैकेट को कॉमन ले लो, तो ब्रैकेट को हमने पूरी ब्रैकेट को कॉमन ले लिया, तो फर्स्ट प्लस जहां पे आता है वहां से टर्म अलग हो जाती है ना, इधर एक टर्म है इधर दूसरी टर्म है, इसमें से एक्स प्लस वाई चला गया तो ब्रैकेट लगाएंगे, जब कॉमन लेते हैं तो ब्रैकेट लगाते हैं, तो यहां से क्या बचेगा एक्स, यहां से ये पूरी ब्रैकेट चली गई तो प्लस एट, तो ये आपकी रीग्रुपिंग करके हमने क्या कर दिया, फैक्टराइज कर दिया। ऐसे ही इसमें देखते हैं, फर्स्ट टू में से कुछ कॉमन लग रहा है आपको, बिल्कुल, एक तो थ्री की टेबल में ये दोनों आते हैं तो थ्री कॉमन आ जाएगा, यहाँ एक्स है यहाँ पे भी एक्स है तो एक्स कॉमन आ जाएगा, ठीक है, और तो कुछ नहीं है कॉमन। तो यहाँ पे हम देखेंगे थ्री की टेबल में फिफ्टीन कितने पे आता है, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, एक्स भी बाहर जा चुका तो क्या बचेगा फाइव वाई, ठीक है, माइनस है तो माइनस लिखेंगे, थ्री की टेबल में सिक्स कितने पे आता है टू पे, तो यहाँ टू और एक्स बाहर जा चुका है ऑलरेडी, तो ये आ गया। प्लस इन दोनों में से कुछ कॉमन है, कुछ भी कॉमन नहीं है, अगर कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन कॉमन है, तो वन लगा के यहाँ पे सेम एज it is इसको लिख देंगे, ठीक है। अब देखो दोनों ब्रैकेट सेम आ रही हैं, और ये बात ध्यान से सुन लेनी दोबारा से, अगर कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन कॉमन होता है, ठीक है। अब यहाँ पे दोनों ब्रैकेट सेम हो तो हम इन ब्रैकेट को कॉमन निकाल देंगे। अब ब्रैकेट को जब किसी को भी कॉमन लो, चाहे ब्रैकेट को कॉमन लिया तो ब्रैकेट आ जाती है एक और। अब यहाँ से ये पूरी ब्रैकेट चली गई तो क्या बचा, सिर्फ थ्री एक्स, और जो इस ब्रैकेट के आगे है प्लस वन, तो ये इसका आंसर है। नेक्स्ट करते हैं इसके पार्ट स्टेटमेंट देखो, third A x plus B x, first two में से देखो ध्यान से एक्स कॉमन मिलेगा ना हमें, तो एक्स को कॉमन निकालते हैं तो यहाँ से बचेगा ए प्लस यहाँ से बी, यहाँ से देखो माइनस दोनों में है तो माइनस कॉमन निकालेंगे और वाई भी कॉमन है, और मैंने आपको बताया था माइनस जब कॉमन आ जाए तो अंदर वाले साइन चेंज, तो यहाँ पे माइनस बाहर चला गया तो यहाँ से भी माइनस चला गया तो क्या बचेगा, सिर्फ ए, यहाँ से माइनस चला गया साइन चेंज कर दो प्लस, ठीक है, जब माइनस कॉमन हो तो अंदर वाला साइन चेंज हो जाता है, माइनस है तो प्लस कर दो, प्लस है तो माइनस, तो यहाँ से बचेगा बी। अब देखो ब्रैकेट सेम आ रही है दोनों में, ब्रैकेट सेम है तो ब्रैकेट को पूरी को कॉमन लेंगे, ए प्लस बी को कॉमन लिया हमने तो नेक्स्ट ब्रैकेट शुरू हो जाएगी। अब ये पूरा कॉमन जा चुका तो इसके साथ जो भी लिखा होता है उसको लिखना है, और इस ब्रैकेट के साथ यहाँ पे जो भी होता है साइन के साथ माइनस वाई, ठीक है, तो ये इसका फैक्टर है। नेक्स्ट वाले में फर्स्ट दोनों में से 15 कॉमन है और तो कुछ भी कॉमन नहीं है, तो 15 को कॉमन लिया क्या बचेगा, पी क्यू प्लस बचेगा, और 15 की टेबल में 15 कितने बचता है, 1 पे, तो 1 बच जाएगा, ठीक है। जहां से पूरा का पूरा ही कॉमन चला जाए वहां 1 बचता है, ये आपने ध्यान रखना है। इसमें फिर प्लस आ गया, इनमें क्या कॉमन है, कुछ भी कॉमन है कुछ नहीं, इसको हमें रीग्रुप करना पड़ेगा बच्चों, ठीक है, क्योंकि इनमें कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, हम जो है इनमें से किसी एक को 15 पी क्यू के साथ रखेंगे, ठीक है। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं रीग्रुपिंग कैसे करेंगे। 15 पी क्यू, ठीक है, इसमें दोनों नंबर्स आ रहे हैं, इसमें एक भी नहीं है, तो इसको पीछे ले जाओ, इनमें से एक दोनों को आगे ले आओ, या फिर किसी एक को आगे ले आओ, मर्जी आपकी। तो हम यहाँ पे लेते हैं plus nine Q plus twenty five P, और इसको उठा के हमने पीछे लिख दिया है तो प्लस में ही है। देखो एग्जाम्पल भी दे देता हूँ मैं आपको। मान लीजिए मैंने लिखा हुआ है two plus three plus four plus five, ठीक है, इनका जो भी आंसर आएगा, तो अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं two plus four plus five plus three, तो कोई आंसर पे फर्क पड़ेगा? आंसर तो सेम ही आएगा, ठीक है, चाहे आगे प्लस करो चाहे पीछे। इसलिए हमने 15 को बीच में प्लस किया हुआ था, इसको हमने पीछे कर दिया, रीग्रुपिंग बोलते हैं इसको, रीग्रुपिंग। अब इसमें से कॉमन लो, अब ये जो है दोनों 3 की टेबल में आते हैं, आते हैं ना, तो यहाँ पे 3 आ जाएगा। और क्या कॉमन आएगा, क्यू, क्यू इन दोनों में कॉमन है, ठीक है, तो यहाँ से क्या बचेगा, 3 की टेबल में 15, 5 पे, 3 5 जा 15, क्यू बाहर चला गया तो पी बच जाएगा, ठीक है। यहाँ से देखो प्लस, यहाँ से 3 की टेबल में 9 कितने पे आता है, 3 पे, क्यू बाहर चला गया तो 5 पी प्लस 3 आ जाएगा। नेक्स्ट वाले में देखो प्लस 5 की टेबल में ये दोनों आते हैं तो 5 कॉमन निकालेंगे हम, 5 5 जा 25 होता है और P as it is, plus 5 की टेबल में 15 3 पे। अब देखो ब्रैकेट सेम आ रही है ना, तो रीग्रुपिंग करना भी जरूरी था। तो 5 पी प्लस 3 इसको हम कॉमन निकाल लेते हैं, और कॉमन लेने के बाद जो यहाँ पे बचेगा थ्री क्यू और जो यहाँ पे बचेगा प्लस फाइव, ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट वाले में देखो जेड माइनस सेवन और यहाँ पे है सेवन एक्स वाई और माइनस एक्स वाई जेड, तो इसको भी हमें रीग्रुपिंग करना पड़ेगा। तो किसके साथ करें, इसको जेड को पीछे ले जाते हैं जेड वाले के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सेवन एक्स वाई को सबसे आगे लिखो सेवन एक्स वाई, फिर लिखो माइनस सेवन, ठीक है, फिर लिखो माइनस एक्स वाई जेड, और यहां से क्या आ जाएगा प्लस जेड, क्योंकि जेड के आगे कुछ नहीं है तो प्लस, ठीक है। इस तरह से ध्यान से दिमाग लगा के रीग्रुपिंग करनी है। अब इन दोनों में से देखो सेवन कॉमन है ना, इसलिए मैंने इनको इकट्ठा लिखा, तो सेवन कॉमन लेते हैं, तो यहां से सेवन चला गया x y minus seven one कितना होता है सेवन, तो वन आ गया। यहां से माइनस कॉमन है, है ना, और एक जेड कॉमन है, तो यहां से ध्यान दो माइनस कॉमन आ जाए तो अंदर साइन चेंज होता है। यहां से जेड चला गया तो क्या बचेगा एक्स वाई प्लस था तो साइन चेंज कर दो माइनस, और जेड का जेड चला गया तो वन, दोनों ब्रैकेट सेम आ गई। तो इस ब्रैकेट को हम यहाँ पे कॉमन निकाल लेते हैं एक्स वाई माइनस वन, और यहां से बचेगा सेवन, यहां से माइनस जेड, तो ये आ जाएगा सेवन माइनस जेड, ठीक है। इस तरह से ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। और इसी के साथ बच्चों हमारी एक्सरसाइज 14.1 भी होती है कंप्लीट। और भी नए नए वीडियोस आपके पास आते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।